हेलो अमेजियन्स तो मेरे पास ये जो है पुराने वाले हूप्स पड़े हुए थे तो मैंने सोचा इसको कुछ बनाया जाए तो सबसे पहले मैंने अपने पिटारे में से क्लॉथ का तुपड़ा निकाला जो भी आपके पसंद का हुगा वो क्लॉथ ले लेना उसके बाद इसे पतले पतले श्रप्स में कट करके इसे सीव कर लेंगे सीव करने के बाद फ्लिप कर लेना है फ्लिप करने के बाद बस हूप्स में हम इसे अटेच करते जाएंगे जैसे हम अटेच करेंगे वैसे ही इस क्रंची अपने आप बनने लगेगी उसके बाद last end को दोनों के secure कर लेना है सुई धागे की help से beads attach करना है जैसे वीडियो में दिखाय जा रहा है वैसे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज एक comment, like, share, subscribe करना ना भूले मिलते हैं अगली वीडियो में